दोस्तो आज इतना easy way पर आपको एक math magic में करके दिखाऊँगा कि आप इसको कभी नहीं भूलोगे ठीके तो जो होता है कि लोग comment करते कि भाई मुझे ये समझ में नहीं आया तो आज मैं आपको एकदम detail में एकदम मतलब बच्ची की तरह समझा दूँगा उसके बाद आप ये कभी नहीं भूलोगे और आप जिसको ये magic दिखाते हो उसको भी ये चीज आना चाहिए अब क्या वो मैं आप ये आपको बताता हूँ दोस्ते चार चीज ये अलग अलग चीज है ये लोगों को समझ भी आना चाहिए कि ये क्या है ये है एक डिट वाल एक नमबर ये है दो डिट वाल एक नमबर ये है तीन डिट वाल एक नमबर ये है फो डिट वाल नमबर ठीके तो अभी आपको मतलब अपने दोस्त को भी ये आना चाहिए कि कौन सा मतलब आप बोले कि तीन डिट के एक नमबर लिखा और वो दो डिट वाला लिखा तो ये होने ही होगा तो आपको इसको ध्यान में रखना है और आपको बोलना है कि भाई तीन डीट के ऊपर कोई भी एक नमबर लिखे तो ये मैजिक बहुत ही अच्छी तरीके से होगा और ये हो आप और ये है आपका दोस्त ठीक है अभी आप अपने दोस्त को बोलो कि भाई तुम टीन डीट के ऊपर कोई भी नमबर लिख सकतो एक नमबर दोबाल लिख सकतो कोई बात नहीं सिर्फ आप वो नहीं देखो गए ठीके वो बंदा अकेला करेगा अब मान लिजी आपके दोस्त ने लिखा ये 5 डीजिट वाला एक नमबर 36842 एकदम रैंडम सा नमबर है इसमें कोई भी नमबर मतलब दोबारा नहीं है लेकिन हो सकता है कोई बात नहीं इसमें तो अब आप बोलो कि भाई तुमने नमबर लिख लिया है अब सारे नमबर को एट करो और करके उसके नीचे लिख दो तो 9, 8, 17, 17 प्लास 4 होता है 21 और 2 होता है 23 तो 23 को इसके नीचे लिख देंगे और इस पूरे नमबर से इसको माइनस कर देंगे ठीक है पूरे चीज़ को इससे माइनस कर देंगे तो ये हो गया दोस्तो हमने कर लिया मतलब आपके दोस्त ने कर लिया ठीक है अब आप ये नहीं देख लो ठीक है अब आप अपने दोस्त को बोलो कि इस में से इस में से कोई भी एक नमबर छोड़के आपको बाकी पूरा नमबर बताए ठीक है पूरा नमबर आपको बताए तो आप कर ल बोलता है 3 6 1 9 तो अब आपका काम है आप क्या करोगे आप जल्दी से इन सारे नंबर को प्लास कर दो ठीके 9 प्लास 1 होता है 10 और इधर 6 16 और प्लास 3 होता है 19 तो 19 हुआ तो अभी आपको 9 का टेबिल आना चाहिए 9 का टेबिल मतलब क्या 9 1 जा 9 9 2 जा 18 ऐसा 3 2 9 27 तो अभी हम लोग देखेंगी 19 के बाद 9 के टेबिल का कौन सा नंबर है 19 के बाद 9 का टेबिल जो है वो है 27 तो हमें 27 से ये 19 मतलब हमें जो आया है ये माइनस करना है और एंसर आएगा 8 और ये ही 8 ये नंबर वही होगा जो बंदा छुपाया है ठीके तो ये एकदब easy easy चीज है दोस्त ये आप हमेशा कर पाओगे सिर्फ आप ध्यान में रखना कि ये digit वाला चीज ये लोग miss ना कर ठीके और आप इसको और भी तरीके से कर सकतो मानलो वो अगर आपको ऐसे करके बताए ठीके मैं आपको इसका और भी version दिखाता हूँ वो अगर बताए कि आप बोलो कि आप एक आप जट से बोल दो उसके ये चीज करके कि आपने जो number चुपाया है वो है 8 ठीके मतलब आप कुछ भी कर सकते हो सिर्फ ये चीज आपको आना चाहिए तो आई होप आप सबको आज का ये math magic अच्छा लग होगा अच्छा लग होगा तो प्लीज वीडियो को एक बड़ा सा सब्सक्राइब कर दो और बेल नोड़ दो आपको आउन करना मत भूलना तो ऐसे मौसा मौसा मैजी इसी तरह ही और मिल ते अगले वीडियो पे तब तक टा टा बाई-बाई